आप जिस स्कूल में जाते हैं, विद्यालय में जाते हैं, वहाँ पढ़ाई कैसे होती है? आप बीमार पड़ते हैं तो जिस अस्पताल में जाते हैं, वहाँ डॉक्टर है कि नहीं, वहाँ दवा है कि नहीं? आप जिस गांव में रहते हैं, वहाँ गली की हालत क्या है, सड़क है कि टूटी हुई है, पानी भर जाता है, नाली है कि नहीं है, है ना सारी बात? यही यही देखने निकले हैं।
प्रशांत किशोर ने एक बार फिर से बिहार की नीतीश सरकार पर हमला किया है। रोजगार को लेकर शुक्रवार को उन्होंने कहा कि अब बिहार में आईएएस आईपीएस पैदा नहीं हो रहे हैं। यहाँ के बच्चे एमए बीए कर लेते हैं, लेकिन उन्हें नौकरी नहीं मिलती है और वह मजदूरी करने के लिए पलायन कर जाते हैं। यहाँ हम लोग लो ग्रेड लेबर मजदूर पैदा कर रहे हैं, इसके बाद इन्हें पूरे बिहार में घुमा रहे हैं। यह बिहार की धरती ज्ञान की धरती रही है, लेकिन अब यह मजदूरों वाली धरती रह गई है। प्रशांत किशोर के इस बयान के बाद मुख्यमंत्री NITISHKUMAR ने कहा कि प्रशांत किशोर के किसी बात को वह नोटिस नहीं करते हैं।
हम तो किसी जमाने में उसको बहुत माने हैं और अभी उसका मन क्या है या क्या क्या बोलते रहता है, बोलते रहे, हमको कोई मतलब नहीं। अरे यंगर है, हमने जिन लोगों की इज्जत।
पहले वह उनका सम्मान करते थे, लेकिन वह क्या से क्या बोलते रहते हैं, इससे अब कोई फर्क नहीं पड़ता है। प्रशांत किशोर के बारे में मुझसे पूछा मत कीजिए। दरअसल प्रशांत किशोर जनसुराज पदयात्रा पर हैं। फिलहाल चंपारण में पदयात्रा कर रहे हैं। इस दौरान रोज लोगों से मिलते हैं और अपनी पदयात्रा के उद्देश्य के बारे में बताते हैं। इसी दौरान प्रशांत किशोर ने बेरोजगारी वाली बात कही। उन्होंने बताया कि यहाँ के बच्चे पढ़े लिखे होने के बावजूद पलायन कर जाते हैं। प्रशांत किशोर ने लोगों को संबोधित करते हुए कहा कि बिहार में एक ही आदमी, एक ही परिवार लगातार 25-30 सालों से अपना एकाधिकार बनाए हुए है। बिहार कुछ परिवारों की हाथ का खिलौना न बन जाए, इसलिए जो लोग समाज से कुछ नहीं लेना है पैच इसलिए जो लोग समाज से कुछ लेना नहीं, समाज को देना चाहते हैं, लोगों को एक मंच पर लाकर एक वैकल्पिक व्यवस्था को तैयार करने के लिए हम पद यात्रा पर निकले हैं। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर की जन सुराज पदयात्रा शुरू हो गई है। उन्होंने बिहार के पश्चिम चंपारण जिले के भितिहरवा गांधी आश्रम से अपनी पदयात्रा शुरू की। इस दौरान उन्होंने मंच से कहा कि बिहार में नई राजनीतिक व्यवस्था बनाना चाहता हूं, सही व्यक्ति मिलेगा तभी दल बनाऊंगा। वह लोगों की पार्टी होगी जिसमें परिवारवाद नहीं चलेगा। जुड़ो दीक्षांत से, करो फ्री खुद को स्ट्रेस से। गूगल प्ले स्टोर से दीक्षांत ऐप डाउनलोड कर अपने स्टडी को बनाओ आसान और मजेदार। दीक्षांत देता है topic wise video with animated visuals and concept wise study materials. हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।